Hello everyone, मैं हूं आपका दोस्त निशांत और GYAN SAFARI में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के समय पर भी बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास स्मार्टफोन्स नहीं हैं, या कहें कि नेट जो रीच है वो आज भी उनके पास तक नहीं है, सिंपल अपने फ़ोन चलाते हैं। तो वो लोग किस तरीके से digital Banking के साथ जुड़ सकते हैं, आज उसी के बारे में बात करेंगे। मैंने बहुत सारे वीडियोस में बताया है कि आप किस तरीके से मोबाइल बैंकिंग या पासबुक ऐप के थ्रू अपने जो account की डिटेल है वो आप देख सकते हैं। आज इस वीडियो में बात करेंगे कि बिना स्मार्टफोन्स के, बिना नेट बैंकिंग के या बिना मोबाइल बैंकिंग के किस तरीके से एक पर्सन जो कीपैड वाले फ़ोन चलाते हैं वो लोग किस तरीके से अपने MINI STATEMENT और बैलेंस की इंक्वायरी कर सकते हैं। तो दोस्तों, जिन लोगों के पास स्मार्टफोन्स नहीं हैं और कीपैड वाले फ़ोन्स हैं, वो लोग अपने बैलेंस की इंक्वायरी के लिए क्या करें? वो लोग अपने मैसेज का जो फोल्डर है उसमें जाएं और वहाँ पर टाइप करें कैपिटल लेटर्स में बी ए एल, एक सिंगल स्पेस दें और सिंगल स्पेस देने के बाद आपको टाइप करना है अपने account की लास्ट की चार डिजिट। मेरे जैसे account की जो लास्ट की चार डिजिट हैं मैं उनको टाइप करके और इसको आपको भेज देना है। ये सारा प्रोसेस आप याद रखिएगा, आपको अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से ही करना है, ठीक है। तो जब ये आप टाइप कर देंगे उसके बाद आपको इसको भेजना है eight nine double two double zero double nine double eight पर। जब आप इसे सेंड करेंगे उसके बाद आपके रिप्लाई में एक एसएमएस प्राप्त होगा bank of Baroda की तरफ से, जिसमें आपके बैलेंस की डिटेल वहाँ पर लिखी होगी। तो ये तो प्रोसेस था कि आप अपने बैलेंस की इंक्वायरी कैसे एसएमएस के थ्रू कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आप अपना जो अगर MINI STATEMENT देखना चाहते हैं कि चार पांच लास्ट जो ट्रांजेक्शन हुए हैं वो क्या-क्या थे, कितने अमाउंट के थे, किस डेट में थे, उसको कैसे प्राप्त करें। तब आपको जो एसएमएस है वो भेजना इसी नंबर पे है, बस थोड़ा सा प्रोसेस चेंज हो जाएगा। जहाँ पर आपने कैपिटल लेटर्स में बी ए एल लिखा था वहाँ पर अब आपको टाइप करना है मिनी, मतलब एम आई एन ई, जो कि MINI STATEMENT से बनता है, मतलब जो कि MINI STATEMENT का जो स्टार्टिंग वाला वर्ड है वो है मिनी। देन उसके बाद आपको अपने account की लास्ट की फोर डिजिट टाइप करनी है, जैसे कि मेरे लास्ट की फोर डिजिट हैं। जब आप फोर डिजिट टाइप कर देंगे उसके बाद आप इसको सेंड कर दें। जब ये सेंड हो जाएगा तो रिप्लाई में bank of Baroda की तरफ से आपको एक एसएमएस प्राप्त होगा कि आपका जो MINI STATEMENT है क्या-क्या लास्ट के कुछ ट्रांजेक्शन हैं, किस-किस डेट में हुए हैं और कितने अमाउंट के हुए हैं, वो सारी डिटेल आपको उस एसएमएस के थ्रू प्राप्त हो जाएगी। तो दोस्तों, ये था पूरा प्रोसेस कि किस तरीके से कोई कस्टमर जो bank of Baroda से जुड़ा हुआ है, अगर उसके पास स्मार्टफोन या फिर मल्टीमीडिया फ़ोन नहीं है तो वो किस तरीके से इस प्रोसेस को करे जिससे कि वो अपने बैलेंस की इंक्वायरी या MINI STATEMENT प्राप्त कर सके।
तो इसलिए केवल ये सोचना कि digital Banking से हम तभी जुड़ सकते हैं कि जब हमारे पास कोई स्मार्टफोन या फिर कोई ऐसा फ़ोन हो जिसमें नेट हम चला सकते हैं, तो ये गलत है। अगर हमारे पास एक सिंपल सा फ़ोन भी है तो कुछ स्टेप्स ऐसे हैं जिनके थ्रू भी हम digital Banking से जुड़ सकते हैं। उसमें बहुत ज़्यादा कोई हेक्टिक या बहुत टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती है। उम्मीद करता हूँ मैं आपको इस प्रोसेस को अच्छे से समझा पाया हूँ। आपको ये वीडियो पसंद भी आई होगी और लोगों के साथ भी शेयर करें इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी हो, जिससे कि वो लोग भी, जो लोग smartphones नहीं चलाते हैं, वो लोग भी इस सिंपल से स्टेप को करके अपने बैलेंस की इंक्वायरी या MINI STATEMENT को प्राप्त कर सकें। और साथ ही साथ अगर आपका कोई सवाल हो, कोई क्वेरी हो या किसी और टॉपिक पर भी आप वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि हमारी कोई भी नई वीडियो आपको तुरंत नोटिफाई हो सके। Thank you so much.